गुरुजी राधे राधे, आपके चरणों में मेरा प्रणाम।
राधे, खुश रहिए।
मेरा एक क्वेश्चन यही है कि मैं 24 घंटे जहाँ भी मैं जाता हूँ वहाँ पर मेरे गुरुजी थे श्री श्री 1008 सुखदेवानंद जी महाराज भिंड के।
हाँ हाँ हाँ,
वो जहाँ भी सत्संग करते थे तो वो एक मंत्र सबसे पहले कहते थे, तो उस मंत्र का केवल मुझे अर्थ चाहिए और कुछ नहीं।
बोलो।
भजे नंद कुमारम सर्वसुख सारम तक्तो विचारम ब्रह्म परम। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा, ओम राम ओम राम बाल मुकुंदा। ओम नमः शिवाय शिवाय नमः, ओम नमः शिवाय शिवाय नमः।
इसका अर्थ है कि वो ये कहना चाहते हैं कि जो भगवान श्री कृष्ण हैं वो सभी तत्वों का सार हैं, सभी वेदों का सार हैं, इसलिए उसी कृष्ण को भज, उसी कृष्ण का भजन कर, ये अर्थ है। उसी कृष्ण में मन लगा,
राधे राधे गुरुजी, आपके चरणों में मेरा प्रणाम।
खुश रहिए। इस तरफ भी आगे भी बात करने के लिए हैं बेटा।
राधे राधे गुरुजी, हम मंदसौर जिले से आए हैं।
हाँ मैया, राधे राधे जी
हमारी मौसी, हमारी मम्मी और सब आए हैं। हम रोज आपकी कथा सुनते हैं।
जी। अच्छा, खुश रहो,
हाँ, आपका आशीर्वाद हमारे ऊपर बना रहे। आज हमारा जीवन धन्य हो गया कि आपके दर्शन हो गए।
बिल्कुल आशीर्वाद, खुश रहिए।
राधे राधे।
और किसका प्रश्न है? हाँ बोलो। माइक उल्टा है, सीधा करो। माइक उल्टा है, सीधा करो। हाँ
ए, ए मैया बहुत दिन से रो रही है बात करने के लिए, बोल रही है कि गुरुजी मेरे से नाराज है, बात नहीं करती, आप ही से बात कर।
ना ना, नाराज नहीं है, बात कराओ।
राम राम गुरु जी।
राम राम।
मैं ग्वाल बाल ले जा रही हूँ यहाँ से, तो ग्वाल बाल को बोलते हैं तू अकेली है और ले जा रहे हो, अगर उसका पूजा नहीं कर पाओगे तबीयत खराब हो जाएगा तो कौन करेगा, ऐसा बोलते हैं।
हाँ, तो जब तबीयत खराब हो जाएगी तो रोज जब आप उनकी सेवा करते हो, जब तबीयत आपकी खराब होगी तो भगवान आपकी सेवा कर लेंगे।
हाँ।
हम्म, भगवान भक्त की सेवा करते हैं और भक्त भगवान की। तबीयत जब खराब होगी होगी, ले जाओ सेवा करो, जब होगी तब देख लेंगे, ठीक है। जितने दिन अच्छी हो उतने दिन तो करो, तबीयत बिगड़े उसके चक्कर में अच्छे दिन भी सेवा ना हो, उससे अच्छा करो।
लेकिन और एक बात है कि मेरे को बार बार घुटकन आ रहा है कि मेरे से बिल्ली पाप हो गया, मैं कैसे करूँगी?
हाँ, बिल्ली पाप मतलब ये कौन सा पाप है? बिल्ली मर गई आपसे क्या?
मैं कोई मार रहे थे ना, मैंने बताई ये है करके।
अच्छा, बिल्ली का पता बता दिया आपने, तो कोई बिल्ली को क्यों मार रहा था?
हाँ ये है कर, उसका चूहा खाता था सफ़ेद वाला।
अच्छा, बिल्ली उसका चूहा खा गई सफेद वाला, तो फिर उसने उसको मार दिया।
हाँ हाँ हाँ। तो मैं बोली किसी MAHARAJ से पूछती हूँ तो बोलते हैं दो चार हजार अगर दान कर दोगे खाने पीने के लिए तो नहीं होगा, उसके लिए बिल्ली बना के देना पड़ेगा सोने का। तो मैं चुपचाप हूँ, इसीलिए आपके साथ पूछने आई। हम्म,
हमने तो बचपन में सुना था, अब ये बात सही है कि गलत है पता नहीं, हमने भी सुना था कि किसी से बिल्ली मर जाए तो सोने की बिल्ली बनाकर दान करने से इस पाप से मुक्ति मिलती है, ऐसा सुना था।
हम्म, हम्म,
अब ये सही है गलत है इस पर मैं मोहर नहीं लगाता, लेकिन बिल्ली नहीं मारना चाहिए।
हम्म, नहीं,
बिल्ली जो है ना, देखो मारना किसी को नहीं चाहिए, चाहे कुत्ता हो चाहे बिल्ली हो, कोई चींटी हो, चाहे कोई, क्यों मारे हम।
हाँ,
इसलिए देखो, एक संत जी ने एक कसाई के हाथ से गाय छूट गई और संत जी से पूछा क्यों जी वो गाय कहाँ गई हमारी, तो संत जी ने बता दिया उस तरफ गई है।
हाँ, हाँ,
तो संत जी को भी हत्या लगी थी कि तुमने क्यों गाय का पता बताया। तो जितना पापी मारने वाला है बिल्ली को, उतना ही पाप के भागीदार आप हैं, क्योंकि आपने उसका पता बताया। तो पाप के भागीदार तो हैं, लेकिन एक बात है कि आप धाम में आ गए हैं और दोबारा से वो पाप ना दोहराए जाएं।
हाँ, हाँ, हाँ,
धाम में आकर जो वृंदावन में, गोवर्धन में राधा कुंड है ना, उस राधा कुंड में स्नान कर लेने से उस पाप से मुक्ति मिल जाएगी।
नहीं कर, हाँ, हाँ, राम राम।
राम राम।